इज़राइल और हमास की जंग का आज 26वां दिन है। इस बीच मंगलवार रात इज़राइल ने उत्तरी गाजा में सबसे बड़े जबालिया रिफ्यूजी कैंप को निशाना बनाया। इजराइल सेना ने दावा किया है कि उसने इस हमले में हमास के एक सीनियर कमांडर इब्राहिम बिहारी सहित 50 लड़ाकों को मार गिराया है। वहीं हमास के कंट्रोल वाली गाजा की हेल्थ मिनिस्ट्री ने कहा कि इजरायली हमलों में दर्जनों की मौत हो गई है और वहीं सैकड़ों लोग घायल हुए हैं। इजरायली सेना ने बताया कि इस दौरान उनके 11 सैनिकों ने भी जान गंवाई। दूसरी तरफ मिस्र ने कहा है वो घायल फिलिस्तीनियों को भी राफा बॉर्डर को पार करने की इजाज़त देगा, जिससे उनको सही इलाज मिल सके। गाजा के जबालिया क्षेत्र में मौजूद शरणार्थी शिविर करीब 1.4 स्क्वायर किमी के इलाके में फैला हुआ है। हमले से पहले यहां करीब 1,16,000 लोगों ने पनाह ले रखी थी। दूसरी तरफ इजरायली हमलों के बीच गाजा में फिर से कम्युनिकेशन और इंटरनेट सेवाएं ठप हो गई हैं। इससे गाजा में 20 लाख से ज़्यादा लोग दुनिया से कट चुके हैं।